आपको यहां पर एक फॉलिणरोमिल दिया गया है जिसमें बोला गया है नतरब एक फिसक्तवाल और एक फिसक्तवलansen बन के लिए आपको गón करने के फ्रॉब треб अगया है और आपको क्या बोला गया है एक पित्वर ही रोपुस कर ली के लिए देखेंगे आपका क्वेश्चन है क्या हुआ कि कि कुछ प्रॉब्लम है कि कु कि कि देखें यहां पर हम क्या कर रहें एक का करेंगे जिरो पुट करेंगे पर हुआ यहां पर सौल करते हैं, 5, यहां पर x की जगे हमने 0 लिखा, इसकी पावर c, minus 2 into 0, इसकी पावर 2, plus c into 0, और यह minus 2, किसी 0 की पावर, c वो या कुछ भी ओसका अंसर 0 ही आता है, तो यहां पर 5 into 0, यहां पर, sorry, यहां minus है, 2 into 0, c into 0 की वाल्यू 0, then minus 2, 5 into 0 is 0, 2 into 0 is 0, plus 0 and minus 2, only हमारे पास क्या वाल्यू बच्ची, minus 2, that is answer, समझ में आया, कुर्शन आपको कैसे सॉल्व करना है, यह मैं, यह मैं, एक और बर समझा दीजी, यह मैं, आपको कुछ नहीं करना है, जब x की वाल्यू आपको 0 दिया गया है, इसका मतलब जहां जहां x है, आपको उसकी वाल्यू 0 पूट करना है, यहां x है, तो हमने क्या लिखा है, 0, यहां x है, तो हम क्या लिख रहे, 0 लिख रहे, ठीक है, अब 0 की पावर c लिखे या कुछ भी लिखे उसका आंसर 0 ही होता है, यहां पर भी 0 की पावर 2 है, फिर भी आंस 3 को मुटिटेश्टों जीरो होता है 3 x 0 is 0 होता है —2 के पास प्याथ खा भी नहीं इसलिए हमने कोई वल्लू को नहीं की 5 x 0 जीरो, 2 x 0 is 0, plus 0 & 2 यहां पर सभी वल्लू 0's है तो इस इस माइनस की पूच होते ही तो हमारा आंसर क्या बगाएगा —2 मैं, —2 मैं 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 बोलिए क्या बोल रहा कोई बोलिए कोई कुछ पूछ रहा था क्या नो मैं मैं 5 इंटू 0 के बाद माइनस प्लस दोनों लिखे हैं क्या बोलिए प्रश प्रश्ट करें या कोई क्या है यह बोल्ड मारिंगे जा हाथ प्रश्ट कोई प्रश्ट करें कि यह व् यह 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 मैं कर नहीं चैनल को भॉर आहां है कि जैसने मारा रें है इसे लिए आवाज नहीं आ रे और नौक्ष ना का फिल वन एंड यहाँ पर आप देखेंगे एक्स इत्वर माइनस तू इन में थे मैं एक्सपार नहीं को एक वर्षन सा आपको बनाना हुता मैं x equal minus 2 मैं x equal minus 2 चलिए ठीक है हमको यहां पर बोला गया x की value minus 2 पुट करने के लिए तो हमारे पास question यही रहेगा 5x cube minus 2x square plus dx और यह हो गया minus 2 अब यहां पर हम क्या करेंगे जहां जहां x है वहां पर हमको क्या लिखना है minus 2 लिखना है यह हमने लिखा 5 और यहां पर लिखा minus 2 की पावर 3 minus 2 into minus 2 का square plus 3 into minus 2 और यह minus 2 अपने place पर ही है अब यहां पर हम देखतें 5 minus 2 की पावर 3 मतलब minus 2 को कितने times लिखना है 3 times लिखना है है ना 2 to the 4, 4 to the 8 minus minus plus होता पर से plus minus minus तांट पर क्या है आपका minus 8 तो 5 into minus 8 यह minus को अपने place करें यह minus 2 को हम 2 times लिखेंगे तो 2 to the 4 minus minus plus होता है तो यहां पर सिर्फ 4 आएगी यह plus minus minus 2 का multiplication 2 से 3 to the 6 और यह minus को अपने place करें यहां पर हम इसका multiplication करेंगे 5 to the minus 40 आएगा क्योंकि यहां पर minus है फिर यह minus 4 to the 8 minus 2 तभी value minus में तो minus minus plus होता है तो तभी को हम add कर देंगे तो कितनी value हो जाएगी यह आपकी हो जाएगी 48 और 250 और यह minus 50 इस तरह से आपका question होगा समझ में आ रहा है Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am No ma'am आप समझ में आप लोग कर लोगे Yes ma'am ठीके अपको दो तो नहीं No ma'am ठीके इसका question number second जो है यह वाला question यह आप लोग खुद से बनाएगे X equal 1 रखकर ठीके अब next question यह दिए आप देखते हो Question number 2 में क्या बुला है For all the following polynomials find the values of P of 0 P of minus 1 P of 2 and P of 3 जैसे हमने यहाँ पर एक question को एक बार अभी हमने first question में क्या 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 लिखी 0 लिकी दूस्रे बार X के वल्यू वन लिकी निसे बार जबार मैं सका सॉल लिकार ताधा क्या क्या देखके वल्यू व्लिव माइनस 2 लिकी अब यहाँ पर आपको एक ही question को 3 times solve करना एज 1 बार 0 रखके solve करेंगे then minus 1 रखके solve करेंगे then 2 रखके solve करेंगे फोट यह एक कुष्ट अपुएक किरुंगे को अफरी कर रेकी कोई। मैं थार्ड वाला मैं थार्ड वाला मुझे मालूम था आप लोग थार्ड वाला ही कोशन कुछोगे इसलिए मैं उसे पहले ही नोट डाउं कर लिए ठीक है चलिए देखते हैं आपको यहां पर क्या बोला है इस वाली वल्ल्यू को P of 0, P of minus 1, P of 2 and P of T, इसको read किया जाता है P of 0, क्या read किया जाता है P of 0, मतलब यहां पर हमको जब कुछ करना है, तो सबते पहले आपको क्या बोला गया है, P of 0 को करना है, तो जहां आप देखेंगे, यहां पर आपको क्या था, P of T लिखाया है तो इसका मतलब जहाँ जहाँ T है वहाँ पर आप क्या लिखोगे? 0 लिखोगे. अब हम T of 0 लेकर के चल रहे हैं, तो 2 by C, T square मतलब 0 का square, minus 1 upon C, फिरी ये हो गया आपका 0, plus 1 upon C, ये आपका 0 है, 0 तो किसी भी चिसका multiplication होता है, तो 0, ये भी 0, और यहाँ पर क्या बचाँ? तिर अगला देखते हैं, आपको बोला गया था, आप T of minus 1 रखना है, क्या रखना है? T of minus 1. चलिए, यही हमारा same question है. तो यहाँ पर हम रखके देखते हैं, क्या रखेंगे? minus 1. तो हमने यहाँ पर रखा 2 by 3 into minus 1, इसका square, minus 1 upon 3. इंटू minus 1 plus 1 upon 3. अब इसको minus 1 का square मतलब plus 1 हो जाता है. यह minus minus plus 1 upon 3 और यह हो गया 1 upon 3. यहाँ पर 2 का multiplication रखेंगे से 2 वन जा 2 divided by 3 plus 1 upon 3 plus 1 upon 3. अब यहाँ पर सब साल्सियम क्या हो जाएगा? 3. यहाँ पर 2 plus 1 plus 1. 2, 3, 4. तो यहाँ पर आपका अंसर क्या हो गया? 4 by 3. यह इसकी value निकली P of minus 1 की. समझ में आ रही है सभी को? यहाँ पर यहाँ आपको? क्या बोलागे? 2 put करने के लिए. तो 2 का square minus 1 upon 3 into 2 plus 1 upon 3. 2 का square क्या होता है? 4 होता है. तो हम यहाँ पर 2 upon में 3. 2 by 3 plus 1 upon 3. 4 to the 8. 8 by 3 minus 2 by 3 plus 1 upon 3. सबका denominator सेम है. तो हम एक बार लिख देंगे. यहाँ जो value उपर लिखिये उसको लिख देंगे. 8 में से 2 को minus करेंगे कितना हो जाएगा? 6? 6 or 1? 7. आंसर इस 7 by 6. समझ में आ गया? यहाँ पर हम लिखते हैं. इसमें करना है P of C को पूता है. 2 by 3 into 3 square minus 1 upon 3 into 3 plus 1 upon 3. यहाँ पर 2 by 3. 3 का square, 3 3 is a 9. minus A T C A 3 cancel क्या बचा only 1. और यहाँ पर क्या बचा 1 upon 3. यहाँ पर हम इसको कट कर जाएँ. 3 3 is a 9. तो 3 2 is a 6 minus 1 plus 1 upon 3. 6 में से 1 को माइनस कर दीजे. 5 plus 1 upon 3. यहाँ पर इसके अपर में कुछ नहीं. अजी में लिया. कितने बल्लियो अगी? 3. यहाँ पर 5 दीज़ पर 15 plus 1. आंसर इस 16 by 3. ठीक है? अमझ में आ गया? यहाँ आपर 5 लिखते हैं. यहाँ लिखते हैं. मैंने एक क्वें किया है मतलब एक क्वेश्टिन का आपको कितने पार सॉल करना है वान टू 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 टाइम सॉल करना है टीक है बन जाएगा सब्सक्राइब अगला देखें क्वेश्टिन नंबर थार्ड मैं आपको यहां पर क्या बताना है कि यहां पर देखें find out the values written beside the polynomial are they are 0 मतलब आपको पताना है कि हम इसको 0's polynomial में कैसे कर सकते हैं कैसे हम इसका 0's polynomial value रिकादेगे मतलब ऐसा हम क्या पुट करेंगे कि value के आ जाएगी आपकी 0 तो यहां पर आपको गल्यू क्या दिये ए यहां पर पुट करेंगे तो गल्यू हमारी क्या आनी चाहिए क्या ना से वाते ही करना है क्या कुश्ण मार्म क्या नम्बर थार्ड दिखें क्या नम्बर थार्ड में आपको पी ओफ एक्स इक्वल दिया हुआ है c x to plus 1 और आपको बोला गया है एक्स की वल्ल्यू क्या रखना है माइनस 1 बाए c रखना है अब देखो यहां पर आपको पूट करने करें क्या बोला गया आपको पूश्ण में दिया गया है c of x की वल्ल्यू क्या है c x plus 1 दिया गया है ठीक है और आपको यहां पर x की वल्ल्यू क्या दी गई है x की value लिखे है, minus 1 by 3, मतलब इस x की जगे और इस x की जगे हम क्या लिखेंगे, minus 1 by 3, क्या पर आप लिख सकते हो, putting x equals minus 1 by 3, हम यहाँ पर put कर रहे है, तो c की value minus 1 by 3, हम put करते है, 3 into minus 1 by 3, और यह हो गया, plus 1, यह 3 से यह 3, cancel हो गया, क्या बचा minus 1, और यह बचा plus 1, minus 1 और plus 1 इक्पर 0, अंसर हमारा 0 आया, अंसर क्या आया? जीरो आया, इसका मतलब, so minus 1 by 3 is a 0 of c of x, मतलब, इस c of x के लिए, जो minus 1 by c value है, वो जीरो के equality, क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम है? मैं मैंुच्चिन से इता, कर्फॉछे को प्रॉब्लम हो रहे? साल भ एक को मेरा बोच्च , जा पको के लिए सफ ए।बलम हो रहे? कlor मैं लोगा का लोगा मैं डोगा जाया? वोइस नहीं आरी मेरे? मैम आरी है आरी है ना? चलिए दिखिए Q3 का 1st Q3 नहीं आपक्रेंगिया इन में से और कोई Q3 आप बता देगे मैं कॉन्सा Q3 एक्प्रेंग करूँ मैम वन कोईक बर उसम्धियाओ ना? 7-7 1 कोई में जैसे अभी हमने Q3 7 वालब हाँ, ओके, ठीक है 7 वालब है हाँ, सुन लिया बेटा, अभी करवारी है Q1 में जैसे हमने Q2 को solve किया आपको यहां पर X की value दे दी गई है सिर्फ जहां X से वहां पर value को put करना है जहां पर X से हमने value को put कर दिया minus 1 by 3 लेकर और उसको solve कर दिया answer आपका 0 आ गया इसका मतलब minus 1 by 3 जो है, इसके लिए zeros है, क्या है, zeros polynomial बन सकता है क्योंकि value हमारी क्या आ रही है 0 आ रही है, यह कैसे बितना ही करना आपको value put करके answer 0 लागत कर दिखाना है आप लोग ने बोला question number 7 है ना, चलिए देखते question number 7 1 क्या है आपका P of R equals 3R square minus 1 जहां पर R की value आपको दी गई है minus 1 upon root 3 and 1 upon root 3 दो value दी गई है आपको बोला गया है यहां पर P of R करके value दी गई है जहां पर R की value यह और यह आपको 2 times यहां पर value put करना है तो सबसे पहले हम क्या कर रहे है putting R equals minus 1 upon root 3 क्या यह उसकर रहे है minus 1 upon root 3 हमने यहां पर लिख दिया minus 1 upon root 3 C into R का मतलब minus 1 upon root 3 का square और यह होगया minus 1 अब यहां पर C into minus 1 का square only 1 होता है root 3 का square only 3 होता है फिर minus 1 मैंने बताया था root के उपर यह यह square लगा दिये जाये तो वह root से बाहर आ जाता है अब यह 3 से 3 cancel क्या बता 1 minus 1 answer क्या आया 0 मतलब यह value जो क्या है इसके लिए zeros है इस question के लिए zeros है तो कि हमारा answer क्या आ गया 0 अब हम second time इसको put करेंगे putting r equal 1 upon 2 3 एक बार माइनस आपको बोला गया था एक बार आप लग्स करोगे क्योंकि आपको 2 values दे गई है तो यहां पर हम देखते है किसका माइक और ने बिटा आपको कर दीजे माइक आपको करोगे तभी आप लोगों को ठीक्टी सुनाई आएगा ठीक है अगे देखते है यह हो गया 3 into 1 का स्क्वाइर 1 होता है और रूट 3 का स्क्वाइर 3 यह माइनस वन यह सिर्षे 3 सिर्षे 3 कैंसल हो गया यह बचा 1 और यह बचा 1 और यह बचा 1 आपर इस 0 इसका मतलब minus 1 by root 3 and 1 upon root 3 दोनों ही क्या है 0 है किसके लिए 3 of r के लिए ठीक है तो same case जैसे हमने यहां लिखा था तो minus 1 upon 3 is the 0 of 3 of r same यहां पर हम लिख देंगे तो minus 1 upon root 3 and 1 upon root 3 and 1 upon root 3 is 0 of 3 of r इसका रसे आपको कुक्षिन फॉर्ण हो चाहिए तो आपको एक्सराइज यही खतम हो जाएगी इसमें आपको बताना है find the zeros of the polynomial जैसे देखे इस question में आपको x की value बताई गई थी कि यह आपको put करना है यहां पर हमको x की value निकालना है क्या करना है x की value? क्या करेंगे x की value को? निकालना है निकालना है निकालना है निकालने के लिए आपको क्या करना होगा देखते हैं question number 4 first question explain करनी हूँ मैं अभी क्या लिखा है? P of x equals x plus x ठीक है? यह दिया गया है हमको तो हम यहां पर क्या करेंगे? आपको जो P of x दिया है मतब हम यहां पर इस question को solve करने के लिए x plus 6 equals 0 लेके solve करेंगे क्या करेंगे? x plus 6 equals 0 लेके solve करेंगे और x की value निकालने x की value क्या आ जाएगी? यह plus 6 अधर आएगा तो minus 6 यह वाली-वाली हो जाएगी? तो हम यह आपकर लिखेंगे by putting x equal minus 6 value of P of x is 0 so x equal minus 6 is the 0 of polynomial मतलब x की value क्या आई? minus 1 यह दी minus 6 को मैं यहां पर truth करती हूँ तो मेरा answer 0 आ जाएगा इसलिए यह minus 6 क्या है? 0 of the polynomial आपको यहां पर हर question में सिर्फ यही करना है जो question दिया है उसके एक पर 0 लेकर चलना है और x की value find out करती है समझ में आ रहा है क्या बोड़ी हूँ मैं? yes ma'am yes ma'am yes ma'am सलिए देखे question number 4 यह आपका question है में से कौंसा question explain कर दो yes ma'am बताएए कौंसा question explain करो ma'am 8 ma'am 8 इस वाल 5 वाला 5 वाला 5 वाला 5 वाला 5 वाला 5 वाला और कौंसा? 8 वाला यह दो question explain कर दो yes ma'am yes ma'am yes ma'am सबसे simple वाला question आप लोगों ने मुझे सौंसानिक ली बोला है no problem आपकोस इस problem यहां हुआ कि यहां इतना बड़ा statement लिए इसलिए आप लिए आपको मुझे आपको यहां पर यहां पर यह बोला गया है RBI मतलब किसी बल्ली फाइन करनी है R की बल्ली फाइन करनी mic off करिए आप लोग जले mic off करिए उसके वादी में कुछ गुन दी देव कुमार yes ma'am mic on करते हो आप बार बार यहां पर जो आपको वाल्यू दी जाती है p of our बोला है तो आपको आर की वाल्यू फाइंड आउट करनी आपको इस ब्रैकेट में दिया जाता है उसी की वल्ली फाइंड आउट करने है अब यहाँ पर आपको क्या दिया था प्योफ एक्वल प्लक दी और यह बोला गया है सब्सक्राइब क्यों करेंगे कि अबर की वन्याइब कु hij यहां पर P of R लिखा हुआ है, जब P of R लिखा है, इसका मतलब R की ही value find out करनी के लिए बोला जा रहा है, अब equal हम क्या लिके चलेंगी, 0, अब मुझे R की value find out करनी है, तो मैंने PR को पहले यह लिखा, यह D इधर plus name, equal के, equal के right side पर जाएगा, तो किसमें जाएगा, plus में, minus में, into में, minus, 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 plus D इधर आया, तो यह बन गया, minus D हो गया, अब मुझे किसके value find करनी है, R की, तो इस T को भी मुझे उधर भेजना होगा, अब T किसमें जाएगा, plus में, minus में, into में, divided में, किसमें, minus में, minus में, minus में, for example, मैं यहाँ पर लिख जू, 2 into 2, equals 6, अब मैं यह बोलू, इस 2 को मुझे इधर भीज़ गाए, किसमें जाएगा, मैं, divide, divide में, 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 yes ma'am, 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 yes minus d upon t सेम जैसे हमने यहाँ पर statement लिखा वही statement आप यहाँ पर देए clear है yes ma'am yes ma'am yes ma'am बात हो गया root 5 minus x इसमें आपको किसकी value find करनी है x की value करनी है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे root 5 minus x equal 0 चलिए बताईए क्या लिखू मैं ma'am root 5 को इदर ma'am root 5 को इदर लाइए आप यहाँ क्या लिखो सबसे पहले x x लिखू हाँ इदर equal में क्या लिखू बोलिए ने आप लोग root 5 root 5 root 5 बताते है हो गया question सही क्या question सही है अरे सही लिखा है यह जरत लिखा है मैंने बताईए अरे सही है अरे सही है यह जरत लिखा है यह जरत लिखा है अरे सामने कोई साइन नहीं मतलब प्लस है इसके सामने जब माइनस है तो माइनस साइन रहे गा ना वो प्लस में सोडी ना कंवर्ट हो जाएगा अब हम यह माइनस से यह माइनस चैंसल कारेंगे तब हमारी एकसी वन दिवाएगी रूट 5 यह करने का सड़ी का तहीं था समझ में आया है येस मैम येस मैम येस मैम आप किसी को और वे डॉट बाग्ली कोशन्स बन जाएंगे येस मैम येस मैम कोशन को सुल करने के डिए आप लोग ट्राइ करिएगा जो कुशन नहीं बनेगा उसमें टिक्समाफ करके रखे कल मुझे फिर आप लोग पूश करके हो यास में जो कि अप्रों से कल्पूश लिएगा आज आप लोग खोशे सो रखे कर के देखे के राए कि ट्राक्टाइब पूइंट यहां पर हमारा सप्वेश हो रहा है ठीके इस अखे रेखे झाल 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 झाल